chattisgarh के उप मुख्यमंत्री अरूण साव ने कहा कि विकास की पहली शर्त कानून व्यवस्था का राज है। हम बस्तर का विकास चाहते हैं, इसके लिए वहां शांति व्यवस्था कायम होना आवश्यक है। हमारी सरकार इस दिशा में गंभीरता से काम कर रही है। केंद्र सरकार का सहयोग भी राज्य सरकार को मिल रहा है। निश्चित रूप से आने वाले समय में बस्तर तरक्की की ओर आगे बढ़ेगा।
देखिए, विकास की पहली शर्त कानून व्यवस्था का राज है। हम बस्तर का विकास चाहते हैं, बस्तर के आम लोगों के जीवन में परिवर्तन आए, आम लोग खुशहाल बने, आम लोग समृद्ध बने। बस्तर के दूरस्थ अंचल में भी बच्चे हमारे शिक्षित बने, सक्षम बने, वहां विकास वहां तक पहुंचे और इसलिए वहां शांति व्यवस्था कायम होना आवश्यक है। और हमारी सरकार नक्सल उन्मूलन के लिए प्रतिबद्ध है ताकि बस्तर के लोगों के जीवन में परिवर्तन आए और बस्तर का विकास हो सके, सरकार की योजनाओं का लाभ मिल सके। इसलिए हमारी सरकार इस दिशा में गंभीरता से काम कर रही है और केंद्र सरकार का भी पूरा पूरा सहयोग राज्य सरकार को मिल रहा है। तो निश्चित रूप से आने वाले समय में बसहल बस्तर खुशहाली और तरक्की की ओर आगे बढ़ेगा।
कांग्रेस।